0 में से 0 गया तो क्या आएगा? 0 मेंसे 2 नहीं जाएगा यहाँसे अगर हम 1 बोरो करेंगे तो यहाँ बन जाएगा 10 और यहाँ रह जाएगा 0 इस 10 मेंसे तो आपके पास क्या रहा? 80 ठेक है? यह आपके पास 1st step है ठेक है? इस 20 को आप माइनस कर दोगे ठीक है अब अगर 80 में से 20 माइनस करेंगे तो हमारे पास क्या हैगा आप इस 80 में से 20 को माइनस कर दोगे 0 में से 0 गया तो 0 और 8 में से 2 गया तो आपके पास क्या बचा 6 कितना है आपके पास 60 ये 60 आप यहां लिखोगे 60 और minus किसको करोगे इस 20 को जो आपको divide करने के लिए दिया गया है 60 minus 20 अब आप क्या करोगे यहाँ पे side पे 60 में से 20 को minus करोगे 0 में से 0 गया तो 0 और 6 में से 2 गया तो 4 कितना आए आपके पास 40 तो 40 आप यहाँ लिखोगे 40 minus कितना आएगा 20 फिर आपने 20 को 40 में से minus किया अब देखो 40 में से 20 जाएगा तो वो आएगा 0 में से 0 गया 4 में से 2 गया तो 2 कितना आए आपके पास 20 वो 20 आप यहाँ लिखोगे और इस वाले 20 को आप minus करोगे और 20 में से 20 गया तो आपके पास next किया आया 0 अब आपने देखने कितने step में solve हुआ, first step तो यह आ गया, hundred minus twenty, second step यह आ गया, eighty minus twenty, third step यह आ गया, sixty minus twenty, fourth step आपके पास यह आ गया, और fifth step आपके पास है, twenty minus twenty आ तो one, two, three, four, five, कितने step हुए, five तो equal to को लगा कि जो यह circle बना है, वहां आप क्या put करोगे, five put करोगे, Okay students, यह question ऐसे होगा, first question मैंने आपको book में बता दिया, second मैंने आपको इसमें बता दिया, तो आपने इसकी practice करने है, खुद करने के, ठीक है, बाकी के question हम कल करेंगे, thank you students,